तो यहाँ पर एक आँख का आइकन दिखेगा, आँख का सिंबल दिखेगा, आँख वाली बटन को दबा दीजिए, आपका पासवर्ड आप दोस्तों snapchat ka password हम कैसे पता करें अपने मोबाइल फ़ोन के मदद से, क्योंकि कभी-कभी होता क्या है कि हम लोग अपने snapchat ka password भूल जाते हैं। जब भूल जाते हैं तो फिर पता करने के लिए हम लोग सोचते हैं कि पासवर्ड को फॉरगेट करें या फिर क्या करें, तो मन में बहुत सारे सवाल आते हैं। लेकिन मोबाइल में ही हम लोग के snapchat ka password सेव रहता है, बस उसे देखने की ज़रूरत होती है। कैसे देखेंगे, क्या प्रोसेस होगा, वो सारा तरीका आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। वीडियो बहुत शानदार हो गई, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप देख रहे हैं androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों आइए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और फिर सीख लेते हैं ना दोस्तों कैसे कैसे क्या करना है। दोस्तों आप अपनी snapchat ka password kaise pata कर पाएंगे, आइए आपको सिखाते हैं। दो तरीका बताऊंगा, दोनों बहुत यूनिक तरीका है जहां से आप अपने snapchat ka password देख सकते हैं। पहला जो तरीका है, आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के गूगल के प्ले स्टोर में। गूगल के प्ले स्टोर में आने के बाद कोने पर आपका लोगो दिखेगा जीमेल का, इस लोगो पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा गूगल अकाउंट का। तो आपको क्या करना है, गूगल अकाउंट जो लिखा हुआ आ रहा है इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पर एक चौथे नंबर पर आ, से पहले एक तीसरे नंबर पर एक ऑप्शन है डेटा एंड प्राइवेसी, लेकिन आपको क्लिक कहाँ पे करना है, सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। जैसे सिक्योरिटी पर क्लिक करेंगे, अब बिल्कुल नीचे आप चले जाइए, बिल्कुल नीचे, ठीक है। जैसे बिल्कुल नीचे आएंगे, यहाँ पर एक सेक्शन देखने को मिल जाता है पासवर्ड मैनेजर का। सिंपल आपको पासवर्ड मैनेजर पर ही क्लिक कर देना है। जैसे हम पासवर्ड मैनेजर पे क्लिक करेंगे, अब हमारे सामने कुछ ऐसे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देख सकते हैं हमारे सभी ऐप का पासवर्ड यहाँ पे सेव किया है। कौन किया है? गूगल किया है, बाकी कोई नहीं किया है। यहीं से हम लोग देख सकते हैं, देख सकते हैं मेरे यहाँ पे न्यू बॉक्स का, स्काई बुक का, स्काई एक्सचेंज का, U P S dot com का और साथ साथ में snapchat का भी पासवर्ड यहाँ पे सेव है। कैसे देखेंगे, इस पर हम snapchat पे क्लिक करेंगे। यदि आप फिंगरप्रिंट वाला लॉक लगाए हैं या फिर पैटर्न वाला लॉक लगाए हैं, जो भी लगाए होंगे तुरंत मांगेगा, आप दे दीजिएगा। जैसे दे देंगे आप तो यहाँ पर एक आँख का आइकन दिखेगा, आँख का सिंबल दिखेगा, आँख वाली बटन को दबा दीजिए, आपका पासवर्ड आपके सामने दिखने लगेगा, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो इस तरीके से आप अपने snapchat ka password पता कर सकते हैं। यह रहा पहला तरीका। हो सकता है आप में यह ऑप्शन ना काम करे, क्योंकि आप यह जब आईडी लोग बनाते हैं उसी टाइम एक पॉपअप आता है सेव का, तो सेव कर देते हैं तो यहाँ पे दिखा देता है। हो सकता है आप नहीं सेव किए हों, नहीं सेव किए होंगे तब क्या करना है, आपको अपना snapchat ऐप को ही ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद कोने पर आपकी प्रोफाइल होगी, प्रोफाइल पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन ऊपर की तरफ होता है सेटिंग का, तो सेटिंग पर जाइए। सेटिंग पर जाने के बाद एक ऑप्शन होगा पासवर्ड का, तो पासवर्ड पर जाइए।
यहाँ पर आपका तुरंत तत्काल वाला पासवर्ड मांगेगा, लेकिन आपको तो पता नहीं है। तो आप क्या करेंगे, आप फॉरगेट योर पासवर्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे बया फ़ोन पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे मोबाइल नंबर आ जाएगा। तो आपको अपना यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के और वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करके और सेंड बाय एसएमएस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, वन टाइम पासवर्ड। वही पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना होगा। जैसे ओटीपी आपको रिसीव हो जाए तो वह पासवर्ड आप यहाँ पे भर दीजिए, वह ओटीपी आप यहाँ पे भर दीजिए। ओटीपी आ गई, मैं भर देता हूँ। भरने के बाद यहाँ से राइट किया। अब नया वाला पासवर्ड जो मन करे वो बना लीजिए। तो यही आपका करंट पासवर्ड हो जाएगा जो अभी आप बनाएंगे। तो आइए मैं नया वाला पासवर्ड बना लेता हूँ। जो न्यू पासवर्ड लिखा है इसमें भी नया वाला बनाएगा, जो कंफर्म पासवर्ड लिखा है इसमें भी नया वाला बनाएगा। मतलब ऊपर नीचे दोनों में सेम सेम होगा, भरना है, लेकिन नया वाला भरना अपने मन से भरना है, ठीक है। अब पासवर्ड दोनों में भरने के बाद सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। आपका पासवर्ड इस तरह से पता भी चल गया और आपका करंट पासवर्ड है और आपको सारी जानकारी मिल गई। तो इस तरीके से आप अपना सारा कार्य कर सकते हैं। जानकारी अच्छी लगी हो ना तो सपोर्ट करिएगा, वीडियो को लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब दोस्तों।